26 जनवरी यानी हमारा रिपब्लिक डे, वो दिन जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था, वो संविधान जो हमें कई तरह के अधिकार और आजादी देता है। वैसे ही टेस्टबुक आपको देता है अपनी सरकारी नौकरी की तैयारी सबसे बेहतरीन तरीके से करने की सुपरकोचिंग के साथ। और इस रिपब्लिक डे पर सुपरकोचिंग आपके लिए लेकर आया है ग्रैंड रिपब्लिक डे सेल, ये सिलेक्शन देश के नाम, जहां पर आपको सभी सुपरकोचिंग पर मिल रहा है अप टू 90% ऑफ और 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी।
और इतना ही नहीं, हर परचेज के साथ मिलेगा guaranteed cashback up to 100%।
तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
हेलो एवरीवन, तो देखिएगा यहाँ पर इंडियन अगर हम बात करते हैं स्पेस, अगर हम बात करते हैं रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, isro की तरफ से अगर हम बात करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस की तरफ से एक नया शॉर्ट नोटिस रिगार्डिंग द नए रिक्रूटमेंट अगर हम बात करते हैं रिगार्डिंग एक शॉर्ट नोटिस यहाँ पर निकाला गया है। वो शॉर्ट नोटिस क्या है, उसमें एलिजिबिलिटी क्या होगी, एज लिमिट क्या होगी, कौन सी ब्रांच एप्लीकेबल होगी, कौन सी ब्रांच एप्लीकेबल नहीं होगी, तो सारा कुछ इस एक वीडियो में पांच मिनट के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो फटाफट से यहां पर इस वीडियो को शेयर और लाइक कर दीजिएगा और जितने भी लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा सो that आपको ये इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलकर के शुरू करते हैं सेशंस को। अगर हम देखें तो यहाँ पर इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से अगर हम बात करें online applications are invited for the following post, किन पोस्ट के लिए हम बात करते हैं तो यहां पर देखिएगा साइंटिस्ट इंजीनियर एससी की पोस्ट होगा जिसका पोस्ट कोड होने वाला ये शॉर्ट नोटिस यहां पर जारी किया गया है। इसमें हम बात करें 001 से लेकर के 002 होगा। वैकेंसीज होंगी नंबर ऑफ 3 वैकेंसीज हम बात करते हैं यहां पर निकल करके आने वाली है। और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा वो रहेगा एमई एमटेक होने वाला है, एमएससी होने वाला है इन इंजीनियरिंग में और इक्विवेलेंट होने वाला है in relevant discipline with an aggregate of minimum 60% और सीजीपीए। अगर हम बात करते हैं मिनिमम 60% और सीजीपीए के साथ सीपीआई ग्रेड जो होना चाहिए वो हमारा 6.5 होना चाहिए आउट ऑफ द स्केल 10, ठीक है। अगर बीई की बात करें और हम बात करें equivalent qualification with an aggregate, अगर देखा जाए with pre eligibility of BE BTech, मतलब बीई बीटेक के बाद जो बीई बीटेक की एलिजिबिलिटी यहां पे बताई गई है वो 65% या फिर हम बात करते हैं सीजीपीए या सीपीआई जो ग्रेडिंग होना चाहिए वो 6.84 होना चाहिए आउट ऑफ स्केल 10 निकल करके आती है। अगेन अगर देखा जाए ये आपकी एलिजिबिलिटी मेंशन होती है तो आपको 18 टू 30 इयर्स होना चाहिए, आपका जो एज होना चाहिए 18 टू 13 इयर्स 16 टू 24 के अंदर। मतलब अगर आप 16 फरवरी तक 18 से लेकर के 30 साल के बीच में है तो आपका यहां पर इस एलिजिबिलिटी को फुलफिल कर रहे हैं, एलिजिबिलिटी एजुकेशनल और हम बात करें एज एलिजिबिलिटी। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं साइंटिस्ट इंजीनियर एससी, हम बात करें पोस्ट कोड 003 और 004 होने वाला है जिसमें हमारी दो वैकेंसीज निकल करके आने वाली है। और इसके अंदर हम देखें तो एमएससी और equivalent post graduate degree in the relevant discipline. देखो रिलीवेंट डिसिप्लिन बोला गया है मतलब इलेक्ट्रिकल भी हो सकता है, मैकेनिकल भी हो सकता है। अभी ये रिलीज रिलीज नहीं किया गया है, जब पूरा नोटिफिकेशन होगा तो आपको हमें पता होगा कि किस तरीके से यहां पर निकल करके आएगा। With an aggregate of minimum 65% और सीजीपीए ग्रेडिंग और 6.84 आउट ऑफ द स्केल 10 निकल करके आना चाहिए, with pre eligibility of BSc with first class. BSc इसमें लिख दिया है, फर्स्ट क्लास लिख दिया गया है, बाकी यहां पर मेंशन नहीं किया गया है क्या उसका ग्रेडिंग होगा क्या होगा। और एज लिमिट जो होगी वो 18 से लेकर के 28 साल होने वाली है। और इन दोनों पोस्ट के लिए जो आपका पे मैट्रिक्स होगा वो लेवल 10 पर निकल करके आने वाला है, मतलब अच्छा खासा पे मैट्रिक्स यहां पर आपको मिलने वाला है। देन हम बात करें टेक्निकल असिस्टेंट की है, जिसमें हम बात करें पोस्ट कोड 018, 019, 020, 021, 022 निकल करके 55 वैकेंसीज होगी। फर्स्ट क्लास डिप्लोमा, मतलब डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग बोल दिया गया है, मतलब डिप्लोमा वालों के लिए हम बात करें 55 पोस्ट यहां पर निकल करके आने वाली है। और रिलीवेंट डिसिप्लिन बोला गया है, तो रिलीवेंट क्या होगा ये हमें पता चलेगा कंप्लीट नोटिफिकेशन में, जो कि हमारा 27 तारीख को 27 जनवरी तक हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट। और अगर हम बात करें साइंटिफिक असिस्टेंट की बात करेंगे तो पोस्ट कोड यहां पर दिया गया है और टोटल वैकेंसी 6 है। इसमें भी first class graduate in BSc बोला गया है रिलीवेंट डिसिप्लिन के डिसिप्लिन के अंदर। और एज लिमिट जो होगी वो 18 से लेकर के 35 साल तक दी गई है। अगर इसका पे स्केल देखा जाए तो लेवल 7 का पे स्केल यहां पर आपको देखने को मिलने वाला है। देन लाइब्रेरियन असिस्टेंट की है, टेक्नीशियन बी की है, ड्राफ्टमैन की है। तो लाइब्रेरियन असिस्टेंट के लिए जो होगा वो graduate plus first class master degree in the library science, तो लाइब्रेरी साइंस के अंदर होना चाहिए। और हम कहते हैं एक पोस्ट निकल करके आ रही है, एज लिमिट 18 से 35 और लेवल 7 का यहां पर जॉब है, ठीक है। टेक्नीशियन बी की बात करेंगे तो यहां पर 142 पोस्ट और ड्राफ्टमैन की बात करेंगे तो यहां पर भी मिलाकर के टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन की 142 पोस्ट आएंगी, जिसमें SSLC, SSC, matriculation plus ITI, NTC, NAC in relevant trade from NCVT निकल करके आता है। मतलब देखो डिप्लोमा के लिए भी वैकेंसी है, आईटीआई वालों के लिए भी वैकेंसी है यहाँ पर, और डिग्री के लिए भी है और मास्टर्स डिग्री के लिए वालों के लिए भी है। तो इसका एज लिमिट जो होगा वो 18 से 35 साल होगा और लेवल 3 का जॉब यहां पर निकल करके आएगा। फायरमैन की बात करेंगे 3 पोस्ट है, कुक की बात करेंगे 4 पोस्ट है, लाइट व्हीकल ड्राइवर की बात करेंगे 6, हैवी व्हीकल ड्राइवर की बात करेंगे 2 पोस्ट है। और इसमें जो रिलीवेंट हम बात करते हैं फायरमैन के लिए एसएसएलसी हम बात करते हैं कितना एसएससी पास होना चाहिए और इट्स इक्विवेलेंट निकल करके आता है। साथ ही साथ यहाँ पर एसएसएलसी या एसएससी पास और its equivalent plus 5 year experience होना चाहिए किसके केस में, कुक के केस में, होटल और कैंटीन के अंदर। और 6 अगर हम बात करते हैं यहाँ पर लाइट व्हीकल ड्राइवर के केस में निकल करके आता है तो एसएससी पास होना चाहिए, 3 ईयर एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। और हैवी व्हीकल ड्राइवर के केस में हमारा 2 वैकेंसी है, एसएसएलसी प्लस एसएससी पास और its equivalent 5 year experience out of which 3 years of heavy vehicle driver. तो 3 ईयर का कम से कम हैवी व्हीकल में और टोटल 5 ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। तो हम बात करेंगे इनके लिए जो एज लिमिट है 28 से 25 और यहां पर 28 से 35 निकल करके आ रही है और ये दोनों ही लेवल 2 की पोस्ट निकल करके आ रही है, ठीक है, लेवल 2 की पोस्ट, ठीक है। अब देखो यहां पर लिखा हुआ है आउट ऑफ टोटल 157।
Vacancies technician B, draftsman, cook, fireman, light vehicle driver A and heavy vehicle driver A. 24 vacancies are reserved for the ex serviceman. इसमें से जो 24 वैकेंसीज हैं आउट ऑफ 157 यहां पर जो मिला करके हो रहा है, यहां से लेकर के यहां तक, उसमें अगर 24 वैकेंसी जो है वो रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए, और साथ ही साथ out of total 219 vacancies of technical assistant, scientific assistant, library assistant, technician B, draftsman हम बात करते हैं, इनमें से जो है वो 14 वैकेंसी रिजर्व किए गए हैं पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए। तो ये बड़ी यहां पर अपडेट आपके लिए है और इसका detail advertisement and to apply online हम बात करते हैं वेबसाइट पे आप विजिट कर सकते हैं, जो कि हमारा जल्दी ही हम बात करते हैं 27 तारीख। तो हम आते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से, 27/1/2024 से लेकर के 16/2/2024 के बीच यहां पर ओपन होने वाला है। तो 16/2/2024 के बीच के आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। तो मतलब 27 तारीख को हमारा इसका डिटेल नोटिफिकेशन आ, आ जाएगा और हमें पता चलेगा कि हमारे रिलीवेंट डिसिप्लिन का मतलब क्या निकल करके आ रहा है। जो रिलीवेंट डिसिप्लिन यहां पर मेंशन किए गए हैं उस रिलीवेंट डिसिप्लिन का मतलब क्या निकल करके आ रहा है। तो एक बड़ी वैकेंसीज यहां पर आपको देखने को मिल सकती है यहां पर isro के द्वारा। और मैं बड़ी इसलिए बोलूंगा क्योंकि 55 यहां पर डिप्लोमा वालों के लिए isro के अंदर एक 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 हम बात करते हैं एक अच्छी वैकेंसी निकल करके आती है, क्योंकि आपको पता है जो टॉप लेवल ऑर्गेनाइजेशन होती है उनके यहाँ वैकेंसी थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर निकल रही होती है। तो मजेदार वैकेंसी है, इसके लिए प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दो। और अगर बोला गया है 16 फरवरी तक फॉर्म है तो मार्च अप्रैल के अंदर भी आपका एग्जाम करवा सकते हैं आसानी से, ठीक है, बिल्कुल। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो और हम बात करते हैं यहाँ पर वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। अब देखो प्रिपरेशंस की बात करेंगे तो अगर एग्जाम होता है तो हमारे सेशन सुबह 10 बजे चलते हैं, यूट्यूब सेशन, ये भी आप देख सकते हो। और अभी चल रहा है बिल्कुल गणतंत्र दिवस का सेल, ठीक है। तो आप सबसे पहले तो टेलीग्राम चैनल यहां से वैभव सर सुपर कोचिंग जो अपना टेलीग्राम चैनल है, इस टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़ जाइएगा, जिससे आपको लगातार अपडेट मिलता रहेगा। इस अपडेट के थ्रू आप अपने आप को अपडेटेड रखते हैं, डिफरेंट एग्जामिनेशंस के लिए भी आपके लिए हेल्पफुल होगा और इसके साथ साथ डिस्कशन ग्रुप है वो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम बात करेंगे तो ae je के लिए आपको यहाँ पर क्या है कंप्लीट, अगर सिविल है सिविल, मैकेनिकल है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल है इलेक्ट्रिकल, तो अभी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है और आपको जो कंप्लीट एसएससी का लाइव कोर्स भी मिलेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें कंप्लीट आरआरबी का भी कोर्स मिल रहा है, लाइव क्लासेस, और हम बात करें सफलता बैच जो है वो लाइव यहाँ पर आपको मिल रहा है। और इन सब के साथ साथ आपको मिलेगा पीडीएफ नोट्स, और नोट्स के साथ साथ आपको मेरा मिलेंगे बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस जो आपके लिए हेल्प करेंगे। साथ ही साथ isro के प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजों के साथ साथ आप यहाँ पर आ, इसको एनरोल कर सकते हैं। तो सिक्स प्लस थ्री मंथ के लिए अगर आप एनरोल करते हैं तो 3233 में दिख रहा है, इसको आपको मिलेगा 3002 रुपीज में यूजिंग अ कोड वैभव। अगर वैभव कोड को आप यूज करेंगे तो वैभव कोड को यूज करने पर यहां पर आएगा अप्लाई, तो अप्लाई जो कोड दिया है उसको हटा देना है और नया कोड लगाना है वैभव, और उससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा 3002 रुपीज में। सिक्स मंथ नहीं, सिक्स प्लस नाइन मंथ, क्योंकि यूजुअली डेज के लिए 4600 में आपको ये कोर्स मिलता है, अभी मिल रहा है केवल 3002 रुपीज में, वो भी थ्री मंथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी, और साथ ही साथ मौका है अप टू 100% कैशबैक जीतने का भी। तो आज ही इनरोल कर लो इसको। अगर हम बात करें आप किसी भी ae je प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल के जो भी स्टूडेंट हैं, और ये ऑलराउंडर कोड के साथ आप इसको इनरोल कर सकते हैं। ओके, So thank you everyone and love you guys.